नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। TNP NEWS के खास कार्यक्रम अपना उत्तर प्रदेश में आपका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों की। CM yogi adityanath ने झारखंड की पूर्व राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए का प्रत्याशी बनाए जाने पर बधाई दी। मुख्यमंत्री ने ट्वीट किया, झारखंड की पूर्व राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू जी को राष्ट्रपति पद हेतु राजग का प्रत्याशी बनाए जाने पर हार्दिक बधाई। आगे लिखा कि जनजातीय समाज से आने वाली मुर्मू जी का इस हेतु चयन नए भारत में सबका साथ सबका विकास के प्रति कटिबद्धता का सशक्त प्रमाण है। वहीं प्रदेश में जुम्मे की नमाज के बाद कानपुर और प्रयागराज समेत नौ जिलों में भड़की हिंसा पर बुलडोजर कार्रवाई की गई, लेकिन बुलडोजर की कार्रवाई के खिलाफ जमीयत उलेमाए हिंद ने सुप्रीम Court में याचिका दाखिल की थी। अब सरकार ने जमीयत उलेमाए हिंद की तरफ से लगाए गए आरोपों को गलत और बेबुनियाद ठहराया है। प्रदेश सरकार ने सुप्रीम Court में दाखिल अपने हलफनामे में कहा गया कि जो भी कार्रवाई की गई है वह नियमों के मुताबिक है। हलफनामे में जमीयत की याचिका को खारिज करने की मांग भी की गई है। वहीं सपा प्रमुख akhilesh yadav एक दिवसीय दौरे पर कन्नौज पहुंचे, जहां उन्होंने अग्निपथ योजना से रिटायर होने वाले सैनिकों को नौकरी देने की घोषणा करने वाले उद्योगपतियों को घेरा। उन्होंने पूछा कि प्रदेश में वर्तमान में जो सेना से रिटायर हैं उनको उद्योगपतियों ने कितनी नौकरी दे दी। अखिलेश ने कहा कि नौजवान हिंसा ना करें, लेकिन अपना आंदोलन जरूर करें जिससे सरकार उनकी सुने तो सही। पूर्वांचल के खिलाड़ियों को जल्द ही बड़ी सौगात मिलेगी। वाराणसी में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का इंडोर स्पोर्ट्स स्टेडियम तैयार किया जाएगा। सतासी करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले संपूर्णानंद स्पोर्ट्स स्टेडियम को हाईटेक बनाने की योजना वाराणसी स्मार्ट सिटी ने तैयार की गई है। इस multi level indoor sports stadium में खेल प्रेमी भविष्य में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मैच देखने के साथ खेल सकेंगे। इस मल्टी लेवल स्पोर्ट्स स्टेडियम में बीस से अधिक इंडोर गेम के लिए कोर्ट बनाए जाएंगे। संभावना जताई जा रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जल्द ही इसकी आधारशिला रख सकते हैं। उसके बाद इसके निर्माण का काम भी शुरू हो जाएगा। वाराणसी स्मार्ट सिटी ने इसका पूरा खाका तैयार कर लिया है। रामपुर के चुनावी रण में आजम खान की साख और बीजेपी की नाक का सवाल है। रामपुर में उपचुनाव के चलते जहां आजम खान जेल से जमानत पर रिहा होने के बाद अपने करीबी आसिम राजा को लोकसभा उपचुनाव में लड़ा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ने घनश्याम सिंह लोधी पर विश्वास जताया है। इस बीच आजम खान ने रामपुर में आखिरी जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि टाइगर इज बैक। वहीं प्रयागराज में दस जून को जुम्मे की नमाज के बाद भड़की हिंसा के मामले में आरोपी बनाए गए एआईएमआईएम और सपा के स्थानीय नेताओं की संपत्ति कुर्क की जाएगी। प्रयागराज पुलिस ने इसे लेकर तैयारियां शुरू कर दी हैं। जानकारी के मुताबिक एआईएमआईएम के जिला अध्यक्ष, पार्टी नेता, सपा पार्षद, वामपंथी नेता और एक्टिविस्ट के खिलाफ पहले से गैर जमानती वारंट जारी हैं। ये पांचों प्रयागराज हिंसा मामले में नामजद आरोपी हैं। अब उनकी संपत्तियां भी कुर्क करी जाएंगी। वहीं सपा सांसद डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क अक्सर अपने बयानों को लेकर चर्चा में रहते हैं। बीते दिनों योगी सरकार में Bulldozer Action पर काफी चर्चा में रहे। इसको लेकर संभल से सपा सांसद ने बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि देश के कानून में बुलडोजर का कोई जिक्र नहीं है। बुलडोजर का इस्तेमाल सिर्फ मुसलमानों को डराने और धमकाने के लिए किया जा रहा है। सपा सांसद ने कहा कि मुसलमानों के बड़े-बड़े मकानों पर बुलडोजर चला दिया गया और मुसलमानों को गोलियों का निशाना बनाया गया है। तो वहीं प्रयागराज में बीते 10 जून को जुम्मे की नमाज के बाद हुई हिंसा के मुख्य आरोपी जावेद पंप का मकान ढहाने का मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंच गया है। जावेद पंप की पत्नी परवीन फातिमा ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर मुआवजे की मांग की है। साथ ही आरोपी की पत्नी ने आरोप लगाया है कि उनका मकान अवैध तरीके से तोड़ा गया। फातिमा ने हाईकोर्ट से इसे अर्जेंट मैटर मानते हुए गर्मी की छुट्टी में अर्जेंसी के आधार पर सुनवाई करने की भी अपील की है। फातिमा ने अपनी याचिका में कहा कि जिस मकान को बुलडोजर से ध्वस्त किया गया है वह उनके शौहर का नहीं बल्कि उनके नाम पर है, जो कि उनके पिता ने उन्हें गिफ्ट के तौर पर दिया था। अयोध्या के श्री राम जन्मभूमि मंदिर में भक्तों का खास ख्याल रखा गया है। यहाँ प्रथम तल में कुल 14 दरवाजे होंगे, जिसमें गर्भगृह जहां रामलला विराजमान होंगे, उस दरवाजे को छोड़कर 13 दरवाजे श्रद्धालुओं के मंदिर में प्रवेश और निकास के लिए होंगे। यह दरवाजे लकड़ी के होंगे या किसी और धातु के, और इस पर डिजाइन कैसी होगी इस पर भी चर्चा होगी। मंदिर का ये वही प्रथम तल होगा जो जनवरी 2024 में राम भक्तों को दर्शन के लिए खोला जाएगा। मंदिर ट्रस्ट ने कहा कि मंदिर के साथ-साथ उस परिसर में यात्री सुविधा, वहां 25,000 यात्रियों के सामान रखने की व्यवस्था, लोगों के बैठने प्रतीक्षा करने की व्यवस्था, खाने पीने की व्यवस्था, विश्राम करने की व्यवस्था, आने जाने के मार्ग की व्यवस्था, यह लगभग पूरे तरीके से इस पर चर्चा होगी। चलिए फिलहाल वक्त तो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
TNP NEWS एक Hindi भाषी न्यूज चैनल है। टीएनपी ग्रुप का मूल उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्र के युवाओं को पत्रकारिता का ज्ञान और कौशल प्रदान करना है। अधिक जानकारी के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट tnpnews.in या ग्रामीण रिपोर्टर डॉट कॉम।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। चलिए रुक करते हैं अगली खबर का। भारत गौरव स्पेशल ट्रेन अयोध्या पहुंची, जहां ट्रेन के स्वागत के लिए पर्यटन मंत्री और अयोध्या के सांसद मौजूद रहे। इस दौरान तीर्थ यात्रियों का फूलों से स्वागत किया गया। तीर्थ यात्रियों के स्वागत की तैयारियों के मद्देनजर रेलवे स्टेशन पर तमाम सांस्कृतिक कार्यक्रम भी आयोजित किए गए, जिसमें परंपरा, लोक नृत्य की टीमें और भगवान के स्वरूप मौजूद रहे। बता दें कि लगभग 480 तीर्थयात्री अयोध्या पहुंचे। वहीं मुख्तार अंसारी की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। प्रदेश सरकार के एंटी माफिया अभियान के तहत मुख्तार की पत्नी अफसा अंसारी के करीब तीन करोड़ की संपत्ति कुर्क करने के आदेश दिए गए हैं। आदेश जिलाधिकारी ने दिए हैं। बता दें कि अफसा अंसारी की जमीन का बाजार मूल्य लगभग तीन करोड़ छिहत्तर लाख रुपए है। अफसा के खिलाफ जनपद गाजीपुर के कई थानों के अलावा जनपद मऊ में भी अलग अलग धाराओं के तहत मुकदमे दर्ज हैं। तो वहीं रायबरेली में सलौन थाना क्षेत्र में गौवंश तस्करी की खबर पर बीजेपी विधायक ने छापेमारी की। छापेमारी में गौवंश जिस हालात में मिले हैं उसे देखकर कठोर दिल इंसान भी दहल जाए। गौवंश को ट्रैक के अंदर भूसे की तरह भर रखा था, जिसके बाद विधायक ने पुलिस को मामले की सूचना दी और पूरे मामले की जांच करने के निर्देश दिए।
मैं खुद रात में वहाँ पे गया था व्यक्तिगत रूप से। वहाँ पे हमारे कार्यकर्ता बंधु भी थे और पुलिस को भी मैंने एसओ साहब को फ़ोन किया था, मुझसे पहले वो लोग वहाँ पहुँच गए थे। सारे गोवंश बहुत ही बुरी तरह से उनका मुंह बांध करके, उनकी गर्दन बांध करके ऊपर ट्रक में लटकाया हुआ था और बिल्कुल कूड़े कचरे के ढेर की तरह उसके अंदर भरा हुआ था। और उसमें जो संलिप्तता पाई गई है, उसमें जो पशु चिकित्सा अधिकारी है सरोज जी, उनकी संलिप्तता है।
प्रदेश में अवैध निर्माणों पर प्रशासन का लगातार बुलडोजर कार्रवाई का सिलसिला जारी है। इसी कड़ी में सहारनपुर जिले में भी अवैध निर्माणों पर बुलडोजर गरजा। घंटाघर के पास रेलवे रोड पर नगर निगम ने अवैध रूप से चल रहे होटल पर बुलडोजर चलाया। इस पूरी कार्रवाई के दौरान नगर आयुक्त के कई अधिकारी मौजूद रहे। रायबरेली के लालगंज कोतवाली क्षेत्र में लगातार पेड़ों की अवैध कटाई जारी है। कई लकड़हारे लगातार हरे भरे पेड़ों की कटाई कर रहे हैं। इस पूरे मामले की सूचना जिला अधिकारियों को भी दी गई, लेकिन कोई भी अधिकारी लकड़हारों के खिलाफ किसी भी तरह की कोई कार्रवाई करते हुए नजर नहीं आए। वहीं बलरामपुर के बंजारिया गांव में रिश्तों को कलंकित करने वाला एक मामला सामने आया है, जहां एक छोटे भाई ने ही अपने बड़े भाई का दुश्मन बन गया और चाकुओं से गोदकर अपने बड़े भाई की हत्या कर दी। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लिया। साथ ही पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर उसके खिलाफ कई धाराओं में मुकदमा दर्ज कर जांच की कार्रवाई शुरू की। चलिए फिलहाल के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।